वेलकम बैक गाइज, आज का वीडियो बड़ा ही इंटरस्टिक होने वाला है, आज हम लोग लडाने वाले हैं, एसर रोज एस्टिक्स G15, जो कि आता है Ryzen 5 5600H 3050 Ti के साथ, और उसके साथ उसका कॉंपेटेटर है यार, एसर नाइट्रो 5 Ryzen 5 5600H with 3060 configuration, यार मेरे को नहीं पता इनके विजेता कौन होंगे, बड़ जो भी होगा, देखने में बड़ा मजाएगा, तो यार, make sure to watch the video till end, तभी आपको सब कुछ clear हो पाएगा, तो यार मैं हो रोवित, और स्टार्ट करते हैं, आज की वीडियो के साथ, तो गाइस, एक तरफ पाता है हमारे पास में, एसर रोज एसरेक्स G15, तो हैं दूसरी तरफ पाता है, एसर नाइट्र 5, तो बड़ी सबसे पहले बात करना चाहूंगा, तो इसमें दोनों में आपको राइजन 55600H का वाला वेरियन्ट देखने को मिलता है, जो कि आता है, जो कि आता है 6 को उस 12 थेट के साथ, जो कि बूस्ट ह सकता है, 3.3 GHz to 4.3 GHz, चलो बाइज बात करता हूं अब GPU की, तो दोनों में ही आपको इन मीडिया की तरफ से आने वाला RTX 3050 Ti और Acer Nitro 5 में RTX 3060 देखने को मिल जाता है, तो गाइस दोनों में से जादा बैटर कौन है, तो जादा बैटर या 3060 है, as because आप जैसे कि देख सकते ह यह data मैंने official website से उठाया है, तो जैसा कि आप comparison करोगे speed का, तो आपको 3060 में plus 43% more मिलेगा इस compare to 3050 Ti, मैं बात कुरूं दोनों के average score की, जैसा कि आप देख सकते हो, कि average score 3060 की जीत रही है, plus 52% से, so yes, of course, आप समझ देखते हो कि 3060 ज्यादा बैटर है, record data की comparison करो, जो कि है overclocked score तो इसमें देख सकते हो कि 3060, of course, जीत रहा है, 3050 Ti से, so guys, आपको पिछले comparison से, यह तो समझ आ चुका होगा, कि 3060 भाई मचा देगा, तो अब इस करना है के थोड़स हम रूप रंग के बारे में भी जानेंगे, तो दोनों के ही हम build quality को compare करने वाल है, सबसे पहले हैं मैं बा structure देखने को मिलता है, जो कि overall इसके looks को बहुत जादा बेटर बनाती है, अगर इस laptop का price आज इतना महेंगा है, तो only because of the build quality, so guys, अगर मैं बात करूँ, Acer Nito 5 की, तो इसमें आपको वही पिछले वाला model का ही brand देखने को मिलता है, जिसमें आपको minor flex के साथ में RGB backlight का support देखने तरफ जा सकते हो, so guys, अगर मैं बात करूँ, डिस्प्ले की, तो दोनों में आपको full HD LED backlight IPS and display देखने को मिलता है, और दोनों में 63% sRGB 45% NTSC देखने को मिल जाता है, दोनों में 144Hz देखने को मिलता है, तो दोनों में जास्ती फरक है नहीं, तो आपको किसी के साथ भी जा सक देखने को मिल जाता है, दोनों में जास्ती फरक नहीं दिख रहा है, दोनों में ही बस थोड़े बने करी दिखने को मिल जाता है, मतलब आपको मिलेगा तो वही दो से धाई गंते के बीच में, तो दोनों में आपको 16GB का RAM देखने को मिलता है, जो कि क्लॉक दे 3200MHz पे, आपको ASUS S6G15 में 512GB के SSD, और वही ASUS NITO5 में आपको 256GB के SSD, और 1GB के HDD देखने को मिल जाता है, तो गाईज, अगर मैं बात करें थ दो स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं, उतने लाउट तो नहीं है, बट ओके आपका काम हो जाएगा, तो गाईज, अभी हम लोग बात करने वाले प्राइजिंग की, तो यहर, ASUS ROG S6G15 आपको 92990 और ASUS NITO5 9490 का फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल मिल जाएगा, तो मेरे ख्याल से यहर, आपको ASUS NITO5 की तरफ जाना चाहिए, ऐसा इसले बोल रहा हूँ, विकास इसमें आपको 3060 कन्फिकरेशन देखने को मिल जाता है, जो कि यहर, बहुत तोड़ू परफॉर्मस देने वाला है, तो यह, अपकोस, और भी उपर से यहर, ASUS ROG S6G15 अपनी बेट कर सकते हो, otherwise जाना चाहो तो आप ASUS NITO5 की तरफ से भी जा सकते हो, that is all my opinion, आप क्या को ओलते हो, मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना, तो guys अब जाने का वक्त हो गया है, तो यह, आप लोगों को से इंटराक्ट करके बहुत अच्छा लगा, तो guys आप लोगों को मिलते हैं अगले वीडियो में